नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अश्वनी और आप देख रहे हैं हमारा आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल। आप सभी आशा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए हैं आशा आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। बता दें कि ये खबर जो निकल कर आ रहा है, ये आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय में हुई गड़बड़ी को जो है कि अब नोटिस जारी करके अफसरों के ऊपर जो है एफआईआर किया जा रहा है, उसको लेकर एक बहुत बड़ी खबर जो है आ रही है। आंगनबाड़ी बहनों का करीब 11 करोड़ रुपए जो है कि इधर उधर किया गया है, उसको लेकर नोटिस जारी किया गया है कोर्ट द्वारा। तो आइए इसको हम आपको बताते हैं। उससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारे साथ जुड़ जाइए। जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि ये खबर जो दिखाने जा रहे हैं, ये ये मध्य प्रदेश से खबर निकल कर आ रही है कि पोषण आहार के खाते में खेल चार वर्ष बाद नोटिस, निलंबन एफआईआर। चार वर्ष बाद जो है कि नोटिस जारी हुआ है, निलंबन किया जा रहा है और एफआईआर किया जा रहा है अधिकारियों के। ये क्यों एफआईआर किया जा रहा है और निलंबन किया जा रहा है, तो इसको देखिए। छः जिलों के चालीस अफसरों ने मानदेय के ग्यारह करोड़ रुपए अपने खाते में डाले, अब होगी वसूली। ये ग्यारह करोड़ रुपया जो है कि चालीस अफसरों ने मिलकर जो है कि इधर उधर की है, इसकी गड़बड़ी की है। आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय से संबंधित ये पैसा था, लेकिन ये अपने रिश्तेदारों और नातों के जो है कि खाते में जो है कि डाले थे। तो इसको लेकर अब नोटिस जारी हुआ है कोर्ट के द्वारा। तो आइए देखिए इसको विस्तार से। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को बांटे जाना था पैसा, अधिकारियों ने खुद में बांट लिया। ऐसे नब्बे खाते जिसमें अफसरों ने रिश्तेदारों के खाते में पैसा जमा कराया। तो बता दें कि अफसरों ने जो खुद में पैसा बांट लिया है वो ग्यारह करोड़ रुपए की धनराशि है और ऐसे में जो है कि अब तक नब्बे खाते जो है कि अफसरों के रिश्तेदारों का सामने आ चुका है। आइए नीचे इसको विस्तार से देखिए। पोषाहार का काम करने वाले आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय के करोड़ों रुपए बांटने वाला बड़ा खेल पकड़ा गया है। ये खेल छः जिले में भोपाल, रायसेन, अलीराजपुर, बझुआ, भिंड और मुरैना के महिला एवं बाल विकास विभाग के 40 अफसरों और निचले अधिकारियों ने मिली भगत कर इन लोगों के मानदेय के 11 करोड़ रुपए कार्यकर्ताओं के बैंक खातों में न डालकर अपने रिश्तेदारों के अकाउंट में जमा कराया। तो इसमें 40 अफसर थे छोटे बड़े मिलाकर। ये आंगनबाड़ी बहनों के खाते में न डालकर अपने रिश्तेदारों के खाते में डालकर जो है कि इस पैसे को बांट दिया। आगे देखिए, यह मामला सबसे पहले 2017 में की गई थी सामान्य शिकायत में पकड़ में आया था, लेकिन अब तक निचले स्तर के सिर्फ चार अधिकारियों को बर्खास्त कर दबा दिया गया था। चार अफसरों को जो है कि बर्खास्त करके इस मामले को दबा दिया गया था, लेकिन अब कई अफसरों की साजिश मिली भगत पकड़ में आने से इसमें कार्रवाई तेजी हो गई है। अब इन्हें ताबड़तोड़ नोटिस दिया जा रहा है। महिला एवं बाल विकास विभाग के संचालक डॉक्टर रामराव भोसले ने बताया कि चार और सस्पेंड कर दिया गया है। दोषियों पर एफआईआर भी कराई जा रही है। बता दें कि विभाग के अपर मुख्य सचिव अशोक शाह ने इस मामले की फाइनल दोबारा खुलवाई है। इस मामले की जो है कि मुख्य सचिव ने जो है फाइल दोबारा खुलवाई है और जो है चार ऑफिसर और सस्पेंड कर दिए गए हैं। ये फाइल जो है कि चार वर्ष पहले जो है कि दबी थी, इसको फिर जो है कि खोला गया है और अधिकारियों पे जो है कि कार्रवाई की जाएगी। आगे बताया जा रहा है कि कैसे फंड ट्रांसफ़र ये लोग कर रहे थे। विभाग ने आंतरिक सूत्रों का कहना है कि मानदेय, यात्रा भत्ता और आंगनबाड़ी भवन के किराए के भुगतान के लिए विभाग में एक ग्लोबल फंडिंग बनाया गया था। इसी का गड़बड़ी करने वालों ने फ़ायदा उठाया। एक खाते में मानदेय का पैसा डाला और इतना ही पैसा अपने व अपने रिश्तेदारों के खाते में भी डाल दिया। ऐसे में नब्बे खाते सामने आए। तो इस तरह से ये लोग गड़बड़ी कर रहे थे, जिसमें अभी तक नब्बे खाते जो है कि सामने निकल कर आए हैं और जो भी इसमें अफसर जो है मिलकर काम किए हैं उन लोगों के ऊपर एफआईआर किया जाएगा और उन लोगों को निलंबित किया जाएगा। तो ये थी आंगनबाड़ी बहनों के साथ जो है कि बहुत बड़ी एक रकम की घोटाला किया गया था अधिकारियों के द्वारा। तो इसका अब खुलासा हो चुका है और उन लोगों पे कार्रवाई की जाएगी। तो ये थी आज की खबर जो हम आपको बता दिए हैं। अगर आप हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको प्रॉपर नोटिफिकेशन मिलता रहे। जय हिंद, जय भारत।